कोरियाई चंद्र मिशन दनूरी ने चंद्रयान की तस्वीरें भेजीं। कोरियाई चंद्र मिशन दनूरी ने जो chandrayaan 3 की फोटो ली है, वह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव शिव शक्ति पॉइंट की है, जहां प्रज्ञान रोवर और लैंडर Vikram सोए हुए हैं। फिलहाल चंद्र रात्रि चल रही है, पर जल्द ही चंद्रमा पर दिन निकलने वाला है। चंद्रमा की सतह पर रात में तापमान माइनस एक सौ बीस डिग्री सेल्सियस तक गिर जाता है। वहीं isro ने अंतरिक्ष यान के इलेक्ट्रॉनिक्स इतने कम तापमान को सहन करने के लिए नहीं बनाए थे, लेकिन अभी बैटरी चार्ज है और रिसीवर भी चालू है। isro को उम्मीद है कि चांद की रात बीतने पर यह 22 सितंबर को फिर से सक्रिय होकर मिशन जारी रख सकता है। आपका स्वागत है वर्ल्ड अवेयरनेस पर। chandrayaan 3 ने सोने से पहले एक खास मिशन को अंजाम दिया जो isro के प्लान में नहीं था। vikram lander ने चंद्रमा की सतह से एक बार फिर सफलतापूर्वक उड़ान भरकर सॉफ्ट lainding की। इसका मकसद 2024 में गगनयान के द्वारा भेजे जाने वाले इंसानों को वापस चंद्रमा से धरती के लिए उड़ान भरना था। isro देखना चाहता था जब गगनयान चांद पर लैंड करने के बाद वापस धरती के लिए उड़ान भरेगा तो उसे किन-किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि isro के पास चांद पर लैंड करने का एक्सपीरियंस तो है, लेकिन उसने कभी चांद की सतह से उड़ान नहीं भरी। isro के मुताबिक लैंडर Vikram ने करीब 40 सेंटीमीटर तक खुद को ऊपर उठाया और आगे करीब 30 से 40 सेंटीमीटर की दूरी पर सुरक्षित लैंड किया। देखने में यह कार्य कोई जरूरी नहीं लगता, लेकिन अगर इस छोटे से मिशन को गगनयान के पहुंचने से पहले विशेष तौर पर किया जाता तो इसके लिए बहुत ज्यादा खर्च होता और इसकी सफलता की भी कोई गारंटी नहीं थी। लेकिन isro को दुनिया भर में अपने सस्ते मिशनों के लिए जाना जाता है। बिना किसी रुपए के उसने चंद्रमा की सतह से उड़ान भरने का मिशन कंप्लीट कर लिया है। इस प्रक्रिया से भविष्य में मानव द्वारा चांद के विभिन्न तत्वों के सैंपल के साथ चंद्रमा से मानव को वापस धरती पर आने में सहायता मिलेगी। यूरोपीय विज्ञान मीडिया का कहना है कि जैसे ही दो सप्ताह बाद चंद्र दिवस खत्म होगा, रोवर प्रज्ञान के लिए मिशन खत्म हो जाएगा। अब तक दुनिया ने उन रोवर अभियानों को देखा है जो कई साल तक चले। इस धारणा के बनने में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के मंगल अभियान पर गए रोवर की बड़ी भूमिका है। यूरोपियन साइंस मीडिया का कहना है कि उन रोवर्स में multi mission radio isotope thermoelectric generator यानी एमएमआरटीजी बिजली संयंत्र हैं, जो कई साल तक चलते हैं। ये बहुत ज्यादा महंगे भी होते हैं। chandrayaan 3 mission के रोवर प्रज्ञान में एमएमआरटीजी का इस्तेमाल नहीं किया गया है। ऐसे में चंद्र दिवस खत्म होने पर उसका काम करना मुश्किल है। पर यूरोपीय विज्ञान मीडिया को शायद पता नहीं है कि isro पहली Space Agency है जिसने चांद के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट lainding की है।
हमें इंतजार है 22 सितंबर का, जिस दिन चांद के दक्षिणी ध्रुव पर फिर से सुबह होगी और हमारा प्रज्ञान रोवर फिर से दहाड़ मारता हुआ आगे बढ़ेगा। तब शायद यूरोपीय विज्ञान मीडिया को मुंह छुपाते फिरना पड़े और जो Space Agency महंगे महंगे रोवर्स तैयार करती हैं, उनको शायद isro से ट्रेनिंग लेनी पड़े। दुनिया की सबसे बड़ी Space Agency नासा अपने moon मिशन आर्टेमिस 24 को करने में chandrayaan 3 की सहायता लेगी। isro पहले ही बता चुका है कि chandrayaan 3 का रोवर प्रज्ञान सौर ऊर्जा पर निर्भर है। प्रज्ञान ने Vikram की मदद से अपने अब तक के मिशन में काफी डाटा isro को भेजा है। फिलहाल वह हाइबरनेट कंडीशन में है। वैसे मिशन का इंजीनियरिंग उद्देश्य चंद्रमा पर सुरक्षित उतरना और चंद्रमा पर रोवर की ड्राइव करने की क्षमता का प्रदर्शन करना था। मिशन ने अब तक इन उद्देश्यों को पूरा किया। भारत के chandrayaan 3 mission का vikram lander स्लीप मोड में चला गया है। isro ने सोमवार 4 सितंबर को यह जानकारी दी। Space Agency ने साथ ही बताया कि इसकी अब 22 सितंबर के आसपास एक्टिव होने की उम्मीद है। इसके साथ ही अमेरिका के नासा के लूनर ऑर्बिटर ने भी chandrayaan 3 की फोटो खींची थी। chandrayaan 3 की तस्वीर 50 सेंटीमीटर प्रति पिक्सल रेजोल्यूशन की है, जबकि chandrayaan 2 के ऑर्बिटर की तस्वीर 32 सेंटीमीटर प्रति पिक्सल रेजोल्यूशन की है। सतह पर उतरने के बाद pragyan rover ने वहां से कई जानकारियां isro को भेजीं, जिसमें मुख्य रूप से उसने चंद्रमा की मिट्टी और वातावरण की संरचना का विश्लेषण किया है। कोरियाई चंद्र मिशन दनूरी दिसंबर 2025 तक चंद्रमा की कक्षा में रहने के लिए निर्धारित है, जिसमें विभिन्न वैज्ञानिक और तकनीकी मिशन शामिल हैं, जैसे कि चांद पर lainding स्थलों की तस्वीरें लेना और चंद्रमा की उत्पत्ति का अध्ययन करने के लिए चंद्र चुंबकीय क्षेत्र को मापना शामिल है। chandrayaan 3 पर isro ने शेयर किया बड़ा update. Micro blogging site X पर isro ने chandrayaan 3 mission से जुड़ा बेहद अहम अपडेट शेयर किया। उसने पोस्ट में बताया कि रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है, उसे स्लीप मोड में सेट किया गया है। उसे उम्मीद है कि 22 सितंबर को चांद पर सूरज उगने पर यह जागेगा और अगले सेट के असाइनमेंट पूरे करेगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो यह हमेशा के लिए भारत के चंद्र राजदूत की तरह चांद पर रहेगा। मिशन गगनयान 2024 के लिए इसने बेस तैयार कर दिया है, जिसके नक्शे कदम पर दुनिया की हर एक Space Agency चलना चाहेगी, चाहे वह नासा हो या किसी अन्य देश की Space Agency. हमारा chandrayaan 3 सबकी सहायता करेगा। इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। आप सभी लोग chandrayaan 3 के दोबारा से जागने की दुआएं कमेंट में करते रहे। इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके। और अपने भरोसेमंद चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ओनल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।